हे भोले नाथ, जब से हमारी बहुरानी यहां से ट्रांसफर होके दूसरे थाने में गई है ना, कुछ अजीब सा लग रहा है हमें, अब आप ही देखिये ना, लडने के लिए कोई हैं ही नहीं, इसलिए आप बस हम खुदी पर इल्जाम लगाते हैं और खुदी से लडते हैं ने, हमें आपकी एक बात नहीं सुने, आप बस हमारे एक काम केजे, कुछ भी करके हमारी बहुरानी को वापस यहां लेके आए, हाँ, बस हाँ पुषपा जी अरे, पारवती मा, आज आप, शिव जी नहीं है पुषपा जी ओ, माडम सर, वो, शिव जी के साथ थोड़ी बात कर रहे थे एक बात बताईए, आप ये शिव जी को कंफ्यूज नहीं कर रहे हैं हम मतलब आज तक करश्मा सिंग ने भगवान से क्या मांगा है, क्या चाहा है यही की उन्हें एक थाना इंडेपेंडेंडन्टली चलाने का मौका मिले और अब जब वो मौका मिला है मैडम बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम है और वो वैसे भी नया थाना, नये लोग, नया महाल बतानी खुद को कैसे अट्जेस्ट कर पाएंगी वहां हमें लगता है कि वो जस्स कर लेंगी हमें आपकी बहुरानी की काबिलियत पर पूरा भरोसा है वो तो हमें भी है मैडम सर मगर वो महिला पुलिस थाना नहीं है ना वहां तो पुरुशी पुरुश होंगे उनके इर्दगिर्द कैसे संभाल पाएंगी पुरुशों को हां तो वो कौन सी महिला है मैडम सर हमारे कहने का मतलब है पुश्पाजी कि आपकी जो बहुरानी है ना उनकी सिर्फ पैकेजिंग और तो वाली है उनकी अंदर से दो चार हट्टे-कट्टे पुरुश तो ऐसे ही निकलाएंगे मैडम सर्फ पैने डोंट वरी वो सम्हाल लेंगे बिल्कुल सही अब फुश्पाजी आपको पता है अच्छी बात तो यह कि करिश्मा मैडम अब अपने स्टाइल से थाना चला सकती है क्योंकि वहां पर जजबातों का प्रेशर नहीं होगा ना तो एकदम खुल के डंडों का इस्तमाल होगा तुम ठीक हैरियो संतोष करिश्मा से अब अपना थाना अपने तरीके से चलाएंगे इन फेक्ट हमें लगता है कि एक बहुत अच्छा मौका है करिश्मा सिंग के पास अपनी काबिलियत दुनिया और डेपार्टमेंट के सामने साबित करने का अ और जहां तक बात है उस नए थाने की तो आम शोर कि वहां पर उनका स्वागत उसी तरीके से किया जा रहा होगा जैसे एक ऐसे चोका होना चाहिए तर ना संञाता क्यों है नहीं दरोगा जी आया और उनका कोई स्वागत नहीं है चाद अंदर कोई सर्प्राइस रखाओगा तर नवाज़ा खोलो करें पंद है कलाना ताना बत है अमा यह का टोपा के रिए अमा दर माज़ा खोलो अरे कहा ना बंध है, बाद में आना, ज्यादा जल्दी है तो बाजू में महिला पुलिस थाना है, वहाँ चली जाओ महिया कसा सू महिया इतना मुश्किल से वहां से या आया है, महिया से वहां नहीं जाना है महिया ऀमने इतने इतना है हम क्या ये भलत में देखे हां इतना है Прलप इपद आया जैरए। एस्यारादे वहां जल्दों चिर्टे हृता हुठ video मेडम, आप यहाँ आज तो थाना बंद है? थाना है या मोबाइल रिचार्च का दुपान है कि जब मनकिया खोल लिया, जब मनकिया बंकर लिया, थाना है यह हमेशा खुला रहेगा और एक्या चार्जन का उलाद बनके घुम रहे हैं सब की सब्यापे, दिन तहारे यंग पर दरशन चल रहा है सबका, कपड़े पहने है यूनिफर्म पहने हैं सबकी सब जल्दी, कोई काईदा कानून नाम का चीज होता है नहीं होता है नहीं होता है नहीं आद अचानक से सुभा सुभा एकदम आप हमारे थाने में, क्यो मैडम? अमा टोपा हो का? सुभा सुभा आठ भज रहा है हमारी लिए तो यही सुभा हो वर्दी पहन लिया? हो गया हो गया मैडम मुड़े? जी हमें स्थाने की नई इंचार्ज करिश्मा से पढ़ ले हो नहीं है तो उनका लेटर है? उनका किनका? सरकार का? हां सरकार का आदेश है कोई शक? नहीं मैडम हमको इसा क्यों लग रहेगी अभी भी आप सब को थोड़ा शक है जैहिंद मैडम जैहिंद अरे यार चंपक कपड़े कहां रख दिये यार हमारे? यही तो रख कर गया था मैं मैया का सासु मैया और कितना मोगली घुम रहे है यापर सब एक साथ सामने काही नहीं आते है हमारे यह कौन है भे? नई इंचार्ज है वर्दी पहन ले नहीं तो पर्मानेंट उतर जाएगी अपना दे दिये हो क्या हो गया? एक मिनेट मैंडम बस अभी पहन लेते हैं क्या दुनन बन रहे हो क्या? हादी मैंडम हो गया पैंट कहां है? पैंट कहां है? जी? पैंट कहां है? युनिफॉर्म की वर्दी में पैंट भी होता है ना? उसके बिना धूरा होता है ना? हाद तो कहां है? पैंट? पैंट कहां मिली? अभी जहीं तो रख यह रही रही जह रही मैं पैंट भी मिल गई मेडम बस एक ही मिनट में पहन लेते है पैंट कहां है पैंट कहां है अभी यह का मुश्यबत अभे? परिशाने की कोई बात नहीं वडम यह तो हमारे यह का हर रोजका है वो क्या है कि थाने के पीथे जो रेल की पटरी जाती है ना? जब भी कोई ट्रेन गुजरती है यह हमारा पूरा थाना बिचारा हिल हिला जाता है अच्छा वेसे आपको गैरेंटी देते मेड़ा खाने तभी गिरने नहीं वाला है हमारा आप वेसे रिलेक्स होके बेटी है ना आराम से आप यहां पर तो सब कुछ अंडर कंट्रोल ही है जी वेसे भी मैं हो ना का ना में तुमारा राज वीर तॉमर हेड कॉंस्टेबल राज वीर तॉमर जी वेसे प्यार से तो हमें सब कंपुटर कंपुटर बुलाते हैं यह जो ने फैसे लेंगे यह है बहुत बढ़िया काम कियो, ये लो तुमारा है नाम हाँ वाँ, बहुत बढ़िया इस बोड पर थाना प्रभुप के नाम के आगे पहली बार किसी महीला का नाम लिखा देख रहे हैं बगवान के सम बता रहें, दिल खुष हो गया है हमारा बगवान से बस यही कामना है कि इस नाम के नीचे जो है कभी किसी और खा नाम ना आ पाए बस अमा हम दस पंदरा दिनों के लिए आये हैं यहां टेंपरेली ट्रांसफर हुआ है हमारा वह बुल्बुल पांडे सर ठीक होकर हॉस्पिटल से वापिस आ जाएंगे और हम वापिस चले जाएंगे हमारे महिला फिलस्थाना क्या हाँ मतलब सिर्च दस पंदरा दिन के लिए आपने दो दिल तोड़ दिया मेडम का मुल्षो Cane मेरा मतलब सरकाल ने दिल तोड़िया जी हमारा एक महिला को थाना अधिकाली बनाकर नारी शक्ती को जो प्रोचसाहिद भी किया तो सिर्फ तस Mitar Turkey यह तो गलत है ना मतलब खटिया हमारा मतलब है कि मैडम को सिर्फ पंद्रा दिनों के लिए बेजने वाला जो आइडिया है न यह घटिया है नहीं मतलब यहां कोई फाइल ढूनना होगा तो दो साल पहले फाइलों के सरोवर में कूदना पड़ेगा हमको हमारे मतलब का मोती चुनने के लिए करंट केस कौन सा चल ला है आपर उसका फाइल दो हमको जी ऐसा तो कोई केस ही नहीं न मेडम का मतलब का कोई केस नहीं चल ला है आपर कोई पेंडिंग केस नहीं है मेराम जब पहले से ही सभी केस हो की हैपी एंडिंग हो चुकी है तो कोई पेंडिंग केस तो बचा ही नहीं सबी केस पहले से सॉल वर पड़े मिटा अरे वो करके गए है वो कौन करके गए है? वो वो बुलबुल पांडे बड़ा ही कमीन मेरा मतलब जहीन इंसान है होस्पीटल जाते जाते एक एक केस चुन-चुन कर सब निप्टा कर गए है तो मैडम ऐसा निप्टा कर गए है कि उसके बाद कोई केस थाने में दरजी नहीं हुआ यहां तक कि फून के भी एक कंप्लिएन नहीं आया मैडम केस अए का कैसे फून बजेंगा कैसे? तार होगा तो-फून बजे, कैसे कैस अएगा यहां पर? एक घंटा के अंदर अंदर अगर इस्थाने का खल पूर्जा बराबर नहीं होगा, चौकस नहीं होगा, तो मैया कसम हम आगे आने वले 15 दिन सब के छन्नुम बना देंगे, समझ में आया, जब भी याद करोगे, एक ही बात बोलोगे, दरोगाजी देखे तो बहुत तुमसा ना देखा, का समझे, का ये मूँ फाड़के का देख रहे हो हमको, अमा फोन नहीं बच सकता था, कोई चल के तो आ सकता था इंसान, को इंसान तो आया होगा कभी, लो नाम लिया और आ गया, आईए आईए, क्या नाम है आपका, अका नाम का है आपका, संदर, संदर तो बह अरे, नाम बता रहे है, हाम, हाम, मिस्टर, मिस्टर सुंदर, तो, संदर पाल जी, आप गषा, संदर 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 мощ पाल जी, आप बिलकुल घभराएए मत, आप एकदम सही झाल पर आले है, आपको जो भी समस्या आप हमको बताइए, हम आपको इंसाफ दिलाएंगे, दंके की चोट पर दिलाएंगे, आप हमें बस अपनी समस्य बताईए, आइए हमारा देखे, सुन्दर सरस्वति पाल जी नाम तो हमारा सुन्दर पाल है, सरस्वति हमारी माँ का नाम वो क्या है नाम जो कुछ भी है अपनी माँ के आशिरवात से हैं तो अपने नाम के साथ अपनी माँ का नाम रखते हैं, सुन्दर सरस्वति पाल वाँ, क्या बात है, नहीं मतलब आप जैसे लोग आज कल की जमाना में देखना बहुत कम मिलते हैं ना आपके जो विचार है हमको बहुत अच्छे लगे अब बताएए आपका क्या समस्या है मेडम जी हमारी माँ ने हमें औरतों का सम्मान करना सिखाया हमने किया, हमेशा दिल से सम्मान किया और आज एक औरत हमारा मान सम्मान लूटने पर तुली हुई है यह देखे, देखे क्या किया हमारे साथ देखे, देखे क्या किया उसने देखे कौन है यह औरत? किसने यहाल किया तुमारा? क्या नाम असका? दॉली शर्मा तंतू चले समाई लेकर आओ हाँ ला रही हुँ कुछ पर मेडम मेडम एक मिनट मेडम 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 कहा? मेडम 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 प्रशी आई आप आप कौन है? क्या नाम है आपका? मादम सर सिंगम उफ उठाइए उठाइए सब उठाइए आप आप क्या हुआ आपको? मेरा नाम डॉली है और मैं बता रही हूँ कि मैंने किसी का मून ओच लिया है मून ओच लिया? किसका? उसी कुट्टे का आप नाटम नाटम बताइए अब जब खुट्टा वाला हर कती इंसान करेगा तो उससब करेगा बैचारा नहीं कुट्टा का मून ओच नहीं फाइल रखते हैं आप आईए आप बैठे हैं आराम से बैठे हर जगह फाइल्स गिरा दी यह लोग बैठे आई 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 आप बैठे प्लीज रलाक्स बैठे बैठे चीता बदनाम के पास से इन के लिए चाय ले आओ मैडम सरा बार बार भूल जाते हैं बदनमुआ का जहरीला चाय हम लोग बहुत पीछे छोड़ा हैं हम लोगा ठाना शिफ्ट हो गया है हाँ हमारी गलती है हम भूल जाते है ठीक है जहां से भी चाय लेकर आते हो वहां से इन के लिए चाय लेओ ठीक है लाते है असन पूझी जी बताए ऐसा क्या हो गया कि किसी का मून ओचने तक की नौबत आ गई उसी लायक था वो थोड़ी देर और सामने होता ना तो उसका पूरा मून ओच लेती में मेरी जिंदगी नर्क बना दी है उस घटिया इनसान ने घटिया आदमी गुस्सा आता है ना बहुत आपको पता है मेरे कौटर में ना मेरा उचो दरवाज़ा कुचो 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 कर रहा है लेकिन वो घटिया आदमी कार पर किक नहीं कर पाता है संतू, संतू यह मामना थोड़ा अलग है हाँ हाँ, चीक हाँ, तो डॉली, क्या नाम है इस आदमी का? सुंदर सरस्वति पाल आपने तीन तीन आदमियों का मून उचाहे वो एक ही आदमी है सुंदर सरस्वति पाल मैडम जी हमारा पब्लिकेशन हाऊस रजो पब्लिकेशन, नाम तो सुना ही होगा आपने सोसाइटी में नाम है, रुतबा है, इजजत है हमारी करोडों का टेक्स भरते हैं अरे बड़े-बड़े राइटर छापे हैं हमने एक दिन यह औरत हमारे ओफिस में आई बोली जॉब चाहिए, प्रूफ रीडिंग की जोड़ अरे इंट्रीव लेते ही समझ गई था हम ना इसके पास क्वालिफिकेशन है, ना एक्स्पिरियंस है पर बोली, नोकरी की सक्त जरूर जरूरत थी मैडम डिवार्स के बाद मैं खुद अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती थी और इस जॉब से मुझे वो सब कुछ मिल रहा था पर जब उस कमी ने को पता चला कि मैं डिवार्स हूं तो उसने मुझसे कहा कि वो मेरी तकलिफ समझ सकता है क्योंकि उसकी खुद की मा भी डिवार्स ही थी मुझे लगा एक ही पत्थर से चोट खाये दो लोग शायद एक दूसरे के दर्द को बहतर समझ सकते हैं मुझे वो आदमी अच्छा लगा पर मैं गालत थी उस पर भरोसा करना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी भूल थी क्यों? ऐसा क्या हो गया? कुछ दिन तो ठीक चला मैंटो फिर एक दिन डॉली मेरे कैबिन में आई उसने मुझे प्रमोशन आफर किया मैं बहुत खुश हो गई पर जब उसने कहा ओँ मुझे प्रमोशन तो देदेगा फर उसके बतले उसे मुझसे क्या मिलेगा तब मुझे उसके असल मनसुबे का पता चला तो फिर फिर तुमने क्या किया? जो करना चाही था हमने प्रमोशन देने से माना कर दिया हमने का भाई अभी तो नोकरी लगी है, कहां से देंगे प्रमोशन, बस ब्लैक्मिलिंग पर उतर आई, बोली कि हमें आते हैं तरीके मनवाने के, कैसे, कैसे तरीके, उसने पूरे आफिस में बात फैलानी शुरू कर दी, कि, मैं गलत लड़की हूँ, कैरेक्टर लेस हूँ, क पर आप, अब सब मुझे दूसरी नजर से देखने लगे, डॉली, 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 रिलाक्स, शान्त हो जाओ, संतोष, पानी, कुष्पजी ज़राब पानी देजे प्लीज, जी, हम लाते हैं, एक बात बताओ, डॉली, तुम इतनी शुरूटी के साथ, कैसे कह सकती हैं कि यह काम सुंदरपाल का ही है, क्योंकि उसने आज भी मुझे बुलाया था अपने केविन में, और कहां अभी भी वक्त है, आउपर एकसेप्प कर लो बरना, तुम्हें बद नाम कर दूँगा, मेरे केविन में आयो और उसने वही जित पकड़ दूए, परमोशन चीए, परम निकालने तुम्हें, बस इतना कहना था, चुडेल बनकर सवार हो गई हमपर, रहे नाखुन मान मार कर देखिए, क्या हल किया हमारे चेरे का देखिए, अच्छे बले चेरे को खराब कर दिया उसने, और उपर से धमकी देखे गई, पुलिस में जाकर कमप्लेट करेगी, मा क्या सोच रही है माडम, यही कि अभी तक चीता चाय लेकर क्यों नहीं आया है ना माडम से, राइट, आपके पास अपने बॉस के खिलाफ कोई सबूत है, नहीं, पर मैं आपको यकीन दिला सकती हूँ कि मैंने जो कुछ भी कहा है, उसका एक-एक लफ्स सच और सिर्फ सच ह आपके खामोशी बता रही है, आपको हमारी बात पर यकिन नहीं, आखिर हैं तो आप एक औरत ही ना, मर्द को सही कैसे मानेंगे नसीब बहुत अच्छ है तुम्हारा कि हमारा स्थाने में आज पहला देते हैं, हम नहीं चाहते हैं कि पहला ही देन हमारे हाथों ना कोई अस्पताल पहुच जाए, नहीं तो इतना घटी अलजाम जो तुम इना भी लगाया ना, इसके बाद तुम अपने दोनों पैरों प चाहते हमेदम ल noodle करें अDauly मं कर अखते हैं एक सबत्ताला है, यह सबमे लेगाई करें तुम हारा इंसाफ कहाना है, जो जाआ magnitude अछिए, आर अपने लोकी सब्साण की पैरां, यह तो सारा शहर जाता है की करिश्मा सेंग अपने वादा का कितना पक्की है हम जानते हैं डॉली हमें पूरा यकीन है कि तुमने जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल सच है गबरामद तब जुर्बा कहता है हमारा कि सच के पास खुद को साबित करने के लिए कभी सबूत नहीं मिलता क्योंकि सारे सबूत तो जुट को साबित करने के लिए लग जाते हैं लेकिन सच सूरच की तरह होता है जो कभी न कभी कही न कहीं से सामने आ ही जाता है तुम्हारा सच भी सामने आएगा तुम्हें इंसाफ मिलेगा हम उस मुझरम को पकड़ेंगे भी और तुम्हें तुम्हारी नौकरे भी वापस में लेगी बो भी पूरे मान सम्मान के साथ ये हमारा तुमसे वादा है